ए जैस्मिन, तूने अपना काम कर लिया?
कौन से सब्जेक्ट का?
evs का, जो मैडम ने व्हाट्सएप पे भेजा था।
हाँ मैंने तो कर लिया, मुझे तो याद भी हो गया।
अच्छा तो तू मुझे बोल बोल के सुना देना, मुझे भी याद हो जाएगा।
ठीक है, लिया बुक, समझा दूँगी तुझे भी, करवा दूँगी याद।
ठीक है, अभी लाता हूँ। ले, ये रहा पेज नंबर नाइन evs का।
ठीक है, ध्यान से सुन। एक बार डेस्क को बजाओ, कैसी आवाज़ आती है? अब जैसे चित्र में दिखाया है, वैसे ही डेस्क पर कान लगाओ। एक बार फिर अपने हाथ से डेस्क बजाओ। कैसी आवाज़ आती है? क्या दोनों आवाज़ों में कुछ अंतर है? तेरे को याद होगा ना, जब मैडम ने वीडियो कॉल की थी तो मैडम ने बताया था कि डेस्क बजाने के लिए टीचर तब बोलती हैं जब आप क्लास में बैठे हो, लेकिन घर में तो आपके शायद किसी के डेस्क हो, क्या पता नहीं हो। तो यहाँ पर आप कुछ और चीज़ बजाकर देख सकते हो। तो यश, तू कुछ बजा के देख, तो जिसके सहारे खड़ा है ना, वही ड्रॉअर बजा के देख।
हाँ ठीक है, बजाता हूँ।
अब इसको कान लगा और फिर से बजा के देख।
ठीक है।
अब बता, तुझे क्या फ़र्क लगा दोनों आवाज़ों में?
मुझे पहली बार तो आवाज़ नॉर्मल लगी, वैसी ही लगी जैसी और आवाज़ लगती हैं, लेकिन बाद में जब मैंने इस पे कान लगाया ना तो कंपन ज़्यादा हुई थी।
हाँ बस तो कॉपी में भी ऐसे ही लिखना है।
ठीक है, समझ गया।
सांप भी कुछ ऐसे ही सुन पाता है, उसके बाहरी कान नहीं होते, ज़मीन पर हुई कंपन को ही वह सुन पाता है।
अच्छा, सांप के कान नहीं होते, वो तो कंपन सुनता है।
हाँ हाँ बिल्कुल सही। आवाज़ें अलग अलग जंगल में ऊँचे पेड़ पर बैठा लंगूर पास आती मुसीबत जैसे शेर, चीता को देखकर एक खास आवाज़ निकालकर अपने साथियों को संदेश देता है। इस काम के लिए पक्षी भी खास आवाज़ें निकालते हैं। कुछ पक्षी अलग अलग खतरों के लिए अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं, जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक तरह की आवाज़ और ज़मीन पर चलकर आने वाले के लिए दूसरी तरह की आवाज़। मछलियाँ खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। कुछ जानवर तूफ़ान या भूकंप आने से कुछ समय पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जो लोग जंगल में रहते हैं और जानवरों के इस व्यवहार को समझते हैं, वे जान लेते हैं कि भूकंप आने वाला है या कुछ अनहोनी होने वाली है।
अच्छा।
सन 2004 दिसंबर में आए सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई। उन्होंने वह इलाका खाली कर दिया। इस प्रकार इस जाति के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए।
अरे ये तो बहुत अच्छी जानकारी है। अब अगला पेज समझा दो।
पेज नंबर दस। डॉल्फिन भी अलग अलग तरह की आवाज़ें निकालती है और एक दूसरे से बात करती हैं। वैज्ञानिकों का यह मानना है कि कई जानवरों की अपनी पूरी भाषा है। अब बता, क्या तुम कुछ जानवरों की आवाज़ें समझ सकते हो? किस किस की?
हमें कुछ जानवरों की आवाज़ें समझ में आ जाती हैं, जैसे कुत्ते की। कुत्ते को जब चोट लगती है ना, जब आऊ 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 करता है तो तब समझ में आती है। बिल्लियों के लड़ने की और पालतू पशु जब आपस में लड़ते हैं तो वो आवाज़ भी हमें समझ में आती है। खतरा नज़दीक होने पर चिड़ियों की जब वो ची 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 करती शोर मचाती हैं तो वो भी समझ में आती है।
क्या कुछ जानवर तुम्हारी भाषा भी समझ सकते हैं? कौन कौन से?
हाँ, कुछ जानवर हमारी भाषा समझ लेते हैं, जैसे कुत्ता, बिल्ली। मेरे पास ना कुत्ता है जो मैं उसको टोमी टोमी कह के बुलाता हूँ तो वो फट से मेरे पास आ जाता है। और जब मैं उसको डांट लगाता हूँ तो वो साइड में बैठ जाता है या बाहर भाग जाता है।
आओ खेलें एक मज़ेदार खेल। जिस तरह पक्षी हर अलग बात के लिए अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं, उसी तरह तुम भी अलग अलग बातों के लिए आवाज़ों की भाषा बना लो। ध्यान रहे, बोलना नहीं है, केवल आवाज़ें निकालनी है और साथियों को अपनी बात समझानी है। किन बातों के लिए चेतावनी संदेश भेजना चाहोगे, जैसे कक्षा में टीचर के आने पर?
पता है जैस्मिन, पता है तेरे को, जब हमारी मैडम आती है ना क्लास में तो मैं ना क्लास में कैसे कहता हूँ,
हाँ कैसे कहते हो? क्या बत, कैसे बताते हो? बताना जरा।
मैं बोलता हूँ क्यों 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 क्यों, तो बच्चे समझ जाते हैं कि कोई टीचर आ रहा है।
अच्छा शरारती। और हम लंच ब्रेक में वो भी तो खेलते हैं ना, मूवी का नाम बताना, इशारों में ही तो समझाते हैं ना अपने साथी को कि वो गैस करता है कि कौन सी मूवी है।
हाँ, वो भी खेल।
अब कितना सोएँ? बहुत से जानवर किसी खास मौसम में लंबी गहरी नींद में चले जाते हैं। लंबी भी इतनी कि कई महीनों तक फिर दिखाई ही नहीं देते।
अच्छा।
क्या तुमने कभी ध्यान दिया है कि सर्दियों के दिनों में अचानक ही छिपकलियाँ कहीं गुम हो जाती हैं? सोचो, वे ऐसा क्यों करती होंगी?
तू तो कह रही थी कि मैंने होमवर्क सारा याद कर लिया, अब तू ही बता कि छिपकलियाँ ऐसा क्यों करती हैं?
ठीक है तो सुन, ऐसे लिखना है। हाँ, सर्दियों में छिपकलियाँ नज़र ही नहीं आती। इस समय वे गहरी नींद में चली जाती हैं। सर्दियों में उन्हें भोजन कम मिल पाता है और वे अपने शरीर को गर्म भी नहीं रख पाती। अपनी ऊर्जा बचाने और ज़िंदा रहने के लिए वे शीत निद्रा में चली जाती हैं।
ठीक है, समझ गया। ए जैस्मिन, ये बताना, ये भालू जैसे दिखने वाले ये क्या हैं?
ये पिक्चर में स्लॉथ है। ये भालू जैसे दिखते हैं पर भालू नहीं हैं। ये दिन के करीब सत्रह घंटे पेड़ों से उल्टे से लटक कर मस्ती से सोते हैं। ये जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाकर पलते हैं, इसलिए इन्हें कहीं और जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। जब ये अपने पेड़ के सारे पत्ते खा लेते हैं तभी वे पास के पेड़ पर जाते हैं। लगभग 40 वर्ष के अपने पूरे जीवन में ये मुश्किल से आठ पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। ये सप्ताह में एक बार ही शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं।
अच्छा, स्लोथ सप्ताह में सिर्फ़ एक ही बार सोच करता है। अरे छी।
अब ये देख, ये ना चक्र से घड़ी बना रखी है और इन्हीं में ना इनके सोने और जगने का टाइम दिखा रखा है, उसको समझना है। जैसे स्लोथ का जगना है वो कितने घंटे का है और स्लोथ का सोने का समय है वो कितने घंटे का है, इस घड़ी में दिखाया है। अगर स्लोथ की सोने और जागने की प्रक्रिया 24 घंटे की घड़ी में दिखानी हो तो वह ऐसी होगी, यानी कि वो 18 घंटे सोएगा और 6 घंटे जागेगा। अब बताओ छिपकली के लिए सर्दियों में यह घड़ी कैसे दिखेगी?
अरे अभी तो तुमने बताया कि सर्दियों में छिपकली हमेशा सोती रहती है, तो ये तो पूरी ही डार्क हो जाएगी।
हाँ बिल्कुल सही। नेक्स्ट, चित्रों में कुछ जानवरों के सोने के समय को दिखाया गया है। हर चित्र के नीचे लिखो कि वह जानवर एक दिन में कितने घंटे सोता है।
ठीक है, मैं गिनकर बताऊँ?
हाँ हाँ बताओ बताओ।
गाय चार घंटे, अजगर अठारह घंटे, जिराफ दो घंटे, बिल्ली बारह घंटे।
अरे बिल्कुल सही। चल अगली लाइन देखते हैं। अपने आसपास किसी जानवर को देखकर क्या तुम्हारे मन में कुछ प्रश्न उठते हैं? कौन से? कोई दस प्रश्न बनाओ और लिखो।
हाँ मैं बताऊँ, मैं क्या क्या सोचता रहता हूँ कुत्ते, बिल्ली, गाय, भैंस, इनको देख देख के।
सुन, मैं क्या क्या सोचता हूँ। उनको क्या करना अच्छा लगता है? वे किस बात से नाराज़ होते हैं? क्या वे भी हमारी तरह सपने देखते हैं? क्या वो मुझे अच्छा इंसान समझते हैं? जब समय पर खाना पीना नहीं होता तब वे क्या करते होंगे? क्या उनमें भी हमारी तरह आपस में दोस्ती होती है? क्या उनके भी दोस्त होते हैं? क्या वे मुझसे बात करना चाहते हैं? क्या उनको अपने आसपास खतरों का पता चल जाता है? क्या वो भी हमारी तरह अपना पक्का घर बनाना चाहते हैं? वे एक दूसरे को जब रूठ जाते हैं तो कैसे मनाते होंगे? वे किस चीज़ से सबसे ज़्यादा डरते होंगे? लेकिन अगर पशु कहीं दूर निकल जाए तो अपने घर का रास्ता कैसे याद रखता होगा? पालतू पशु अपने मालिक की पहचान कैसे करते होंगे? अब तुमने बताया था कि इनको पहले ही एहसास हो जाता है तो उन्हें भूकंप आने का एहसास कैसे होता होगा? कुछ जानवर बिना सीखे पानी में कैसे तैरते होंगे?
अरे बाप रे, इतना कुछ सोचते हो तुम जानवरों के बारे में। चल ठीक है, अब मैं थोड़ा सा ना आराम कर लूँ, थोड़ी देर में पढ़ाऊँगी अगला पेज।
ठीक है, फिर तो मैं भी खेलने जाता हूँ, शाम को पढ़ेंगे, बाय।
ठीक है, बाय।